हेलो व्हाट्सअप दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? फिर से एक बार आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल में CareerBhai में। दोस्तों आज हम यहाँ पर बात कर रहे हैं कि जो सवाल आपको इंटरव्यू के अंदर पूछा जाता है, why do you want to work in this company, आप हमारे साथ क्यों काम करना चाहते हैं। तो बेसिकली पहला सवाल तो ये पूछेंगे कि हम आपको क्यों हायर करें, और फिर जब आप उसका जवाब देंगे तो शायद ये सवाल भी पूछा जा सकता है कि फिर हमारे ही कंपनी में क्यों, अगर आपके सारे स्किल्स हर जगह पर अलग-अलग कंपनियों में मैच कर सकते हैं तो फिर आपने हमारी ही कंपनी को क्यों चुना। तो इसका जवाब कैसे दिया जाए इसके बारे में आज हम बात कर रहे हैं। लेकिन दोस्तों आगे बढ़ने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं, अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों इंतज़ार किस बात का कर रहे हैं, चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आप ऐसे ही नए-नए वीडियोस देख सकें। साथ ही साथ दोस्तों अलग-अलग फील्ड में इंटरव्यू कैसे होते हैं, कौन से सवाल आते हैं, इसके ऊपर अगर आपको वीडियोस देखने हैं तो आप ऊपर आई बटन पर क्लिक कर सकते हैं। मैंने अलग-अलग फील्ड से रिलेटेड वीडियोस बना करके रखे हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये सवाल आखिर पूछा ही क्यों जाता है। तो दोस्तों इसको पूछने के पीछे का मेन जो मकसद होता है उनका, वो ये होता है कि ये आदमी जो है वो हमारे वर्क कल्चर को सूट कर सकता है या नहीं, क्या इस आदमी ने सिर्फ पैसों के लिए यहाँ पर अप्लाई किया हुआ है, ये आदमी हमारे कंपनी में काम करते हुए हमारे कंपनी को किस तरीके से कंट्रीब्यूट कर सकता है, या हमारे कंपनी में ये अपने आप को कहाँ पर देखता है, उसकी ग्रोथ को कैसे देखता है, ये सब कुछ वो परखना चाहते हैं। तो दोस्तों बेसिकली क्या नहीं करना है, कैसे जवाब नहीं देना है, ये मैं पहले आपको बता दूं, उसके बाद बताऊंगा कि कैसे जवाब देना चाहिए। तो दोस्तों एक बहुत ही कॉमन जवाब यहाँ पर आता है और वो जवाब ये है कि मैं जॉब ढूंढ रहा था और आपकी अपॉर्चुनिटी मुझे इंटरेस्टिंग लगी, इसलिए मैंने जस्ट अप्लाई कर दिया। तो ये जनरली एक कैंडिड वहाँ पर Answer कहा जाता है, लेकिन इससे जो है वो एक गलत इंप्रेशन पड़ सकता है कि भाई ये आदमी बस जॉब ढूंढ रहा था और बस कुछ उसको दिख गया, ठीक लग गया और बस उसने अप्लाई कर दिया है। इसको हमारे कंपनी के बारे में, हमारे प्रोडक्ट के बारे में ऐसा कुछ पैशनेटली लगता नहीं है। ये आदमी जो है बस अपनी कहीं से शुरुआत करना चाहता है, इसलिए वो यहाँ पर आया हुआ है। तो उसका कोई मेन पर्पस नहीं है, वो अपने आप को इस कंपनी में ग्रो करते हुए नहीं देख रहा है। तो बेसिकली ये बात वहाँ पर हो जाती है, इसलिए ये जवाब वहाँ पर नहीं देना चाहिए। अगली बात ऑब्वियसली जो, अ, कई लोग कहते हैं और गलती कर देते हैं, और वो ये है कि मैंने देखा है कि बाकी कंपनियों के मुकाबले आप यहाँ पर ज़्यादा अच्छा पे ऑफ़र कर रहे हैं, यानी कि ज़्यादा पैसे दे रहे हैं। तो ऑब्वियस सी बात है, सामने वाले को यही लगेगा कि ये आदमी केवल और केवल यहाँ पर पैसे के लिए आया है, कल को अगर कोई दूसरी कंपनी इसको ज़्यादा पैसा देती है तो वो वहाँ पर चला जाएगा। तो इसको कंपनी पे कोई ट्रस्ट या लॉयल्टी बिल्कुल नहीं है, या ये अपने आप को यहाँ पर काम करता हुआ नहीं देख रहा है, ये बस इसको एक स्टेपिंग स्टोन की तरह देख रहा है, एक बस पैसा कमाने के ज़रिए के तौर पर देख रहा है। इसको उस काम से कोई खुशी मिलती है या उस काम के बारे में उसको कुछ पैशन है, ऐसी कोई बात नहीं है।
अगली बात, और एक ओवर स्मार्ट जवाब देते हैं लोग, और वो ये है कि I see this opportunity to get bigger and get better things. तो बेसिकली इसका तो सीधा सीधा मतलब एम्प्लॉयर यही निकालेगा कि इसका ऑलरेडी एक पैर दरवाजे के बाहर है और एक पैर यहाँ पर गाड़े हुए बैठा है। तो बेसिकली ये आदमी जो है वो यहाँ पर सिर्फ एक स्टेपिंग स्टोन की तरह इसको इस्तेमाल कर रहा है और ये बहुत ऊंची कंपनियों में जाना चाहता है। बस ये इस कंपनी में काम इसलिए कर रहा है कि अभी इसके पास कोई काम नहीं है और यहाँ पर काम करने का जो एक एक्सपीरियंस है वो अपने रिज्यूमे में ये आदमी जोड़ सके और बाद में आगे बढ़ सके और फिर बड़े-बड़े कंपनियों में ये काम कर सके। तो उसको अपने कंपनी के बारे में कोई पैशन नहीं है और ना ही आपके कंपनी में काम करने में उसको खासा कुछ इंटरेस्ट है, ये बस उसका एक स्टेपिंग स्टोन है। तो बेसिकली अगर इस तरीके के जवाब देंगे तो आप इंटरव्यू फेल कर जाएंगे। तो अब कौन से तरीके के जवाब देने चाहिए या कौन से मुद्दों को आप आपके जवाबों में ढाल सकते हैं? तो सबसे पहली बात तो आपको आपके जवाब में ये ढालना होगा कि आप यहाँ पर काम करते हुए कंपनी को किस तरीके से फ़ायदा पहुँचा सकते हैं, यानी कि हमने इसी कंपनी को क्यों चुना और यहाँ पर हम अपने आप को कहाँ पर देखते हैं और किस तरीके से हम कंपनी का फ़ायदा यहाँ पर काम करते हुए करवा सकते हैं। इसके अलावा आपको ये भी कहना होगा कि आपका जो भी कोई पास्ट एक्सपीरियंस रहा है उसका आप इस कंपनी में कैसे फ़ायदा करवा सकते हैं, या उसी सक्सेस को जो सक्सेस आपने आपके पिछली कंपनी में पाया है उसी सक्सेस को आप यहाँ पर दोहरा कैसे सकते हैं। ये बेसिकली वो लोग जानना चाहते हैं, सुनना चाहते हैं। तो ये चीज़ अगर आप आपके जवाब में ढालेंगे तो ज़्यादा बेहतर बात हो जाएगी। इसके अलावा कंपनी का जो वर्क कल्चर है और ओवरऑल ही जो कल्चर है उसको आप किस तरीके से कॉम्प्लीमेंट करेंगे, उसके अंदर आप कैसे बिल्कुल फिट बैठते हैं, इसके बारे में भी ज़रूर आप कह ही दीजिए, ताकि उनको ये पता चल सके कि ये आदमी जो है वो हमारे कंपनी के अंदर बिल्कुल मिलजुल कर रहेगा, ये हमारे कंपनी के कल्चर के लिए भी, वर्क कल्चर के लिए भी बिल्कुल सही आदमी है। तो दोस्तों आप कैसे शुरुआत करें इसके जवाब की, तो इसके कुछ दो चार नमूने जो है वो हम देख लेते हैं। तो आप शुरुआत ऐसे कर सकते हैं, I see this opportunity to contribute to a fast moving fast developing industry. तो इस तरीके से आप अगर जवाब की शुरुआत करेंगे तो एक पॉजिटिव शुरुआत होगी। इसके अलावा आप शुरुआत ऐसे भी कर सकते हैं कि I feel my skills are particularly suitable for this job title because, फिर आप आपके स्किल्स बताएंगे। इसके अलावा आपके पास अगर एक्सपीरियंस है तो आप उसके बारे में भी बता सकते हैं, because I think I have a necessary knowledge and experience to be successful in this job title, job role in this company, because फिर आगे आप आपका एक्सपीरियंस भी जोड़ सकते हैं। इसके अलावा अगर आपके कुछ पर्सनल गोल्स हैं, आप एक्सप्लोर करना चाहते हैं, आपके प्रोफेशन के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा सीखना चाहते हैं, नए नए एक्सपेरिमेंट करना चाहते हैं, तो ये चीज़ भी आप बोल सकते हैं, because I think this post and this company This company's culture, work environment can allow me to do things which I like. और फिर आप जो भी चीज़ें करना चाहेंगे वो आप बता सकते हैं कि किस तरीके से नई नई चीज़ों में इन्वेस्ट मैं करना चाहूँगा, इन्वेंट करना चाहूँगा, साथ ही साथ नए नए तौर तरीक़ों से काम करके देखना चाहूँगा। तो ये सारी चीज़ें आप वहाँ पर बोल सकते हैं और इस सवाल को बड़े ही ग्रेसफुली आंसर कर सकते हैं। बस चीज़ें कौन सी ध्यान में रखनी है कि कहीं भी ऐसा साउंड नहीं करना है कि आपको कहीं भी जॉब नहीं मिल रहा था और आपको बस ये अपॉर्चुनिटी दिख गई इसलिए आपने यहाँ पर अप्लाई कर दिया है। कहीं भी ये नहीं दिखना चाहिए कि आप वहाँ पर केवल पैसे के लिए काम कर रहे हैं और साथ ही साथ ये भी नहीं दिखना चाहिए कि आप उस कंपनी का इस्तेमाल जो है वो बस एक स्टेपिंग स्टोन यानी कि एक हम कहें कि स्टेयरकेस की तरह कर रहे हैं, ऊंची ऊंची सीढ़ियाँ चढ़ने के लिए उनमें से एक सीढ़ी है, ऐसा उनको नहीं फील कराना है ताकि आपकी वहाँ पर सिलेक्शन हो सके। तो बस दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, काम का लगा होगा। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और साथ ही साथ आपके जैसे ही और दोस्तों की मदद हो सके इसलिए इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी ज़रूर कर दें।